हेलो एवरीवन, आप सभी का Ankush Academy में स्वागत है। I hope आप लोग सब अच्छे होंगे और आपकी एग्ज़ाम की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मेरे चैनल पे अभी डीएसपी पाठशाला बुक का science का जो भी पॉइंट है वो कंप्लीट कराया जा रहा है। फिजिक्स का कंप्लीट हो गया। किसी ने कमेंट किया कि इतना ही है, तो हाँ उसमें इतना ही दिया गया है, आप उसको एक बार ज़रूर देख लीजिए। उसके बाद इसको बहुत जल्द ख़त्म करने के बाद आपको science में सारा chemistry, फिजिक्स और बायो से हंड्रेड क्वेश्चन करके तीन दिन में आपका इसी बेसिस पे सारा क्वेश्चन करा दूंगी, ताकि आपका science से एक भी क्वेश्चन ना छूटे। बस आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो आज का टॉपिक जो हम लोग जानेंगे, तो डीएसपी पाठशाला बुक में आज हम लोग chemistry जानेंगे। क्या जानेंगे? chemistry का। chemistry का पॉइंट अच्छा दिया हुआ है इसमें, मैं पहले पढ़ चुकी हूँ और इससे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर बनेगा, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, परमाणु के केंद्र में एक नाभिक होता है। परमाणु का केंद्र में एक नाभिक होता है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन स्थित होते हैं। और ये जो प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन, ये धनावेशित होता है। प्रोटॉन कैसा होता है? तो ये धनावेशित होता है। और न्यूट्रॉन जो होता है वह विद्युत उदासीन कण होता है। न्यूट्रॉन उदासीन कण होता है और प्रोटॉन धनावेशित कण होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर एक निश्चित कक्षा, कक्षा में चक्कर लगाते हैं। परमाणु का इलेक्ट्रॉन नाभिक में चारों ओर एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाते हैं, जिन्हें ऊर्जा स्तर, एनर्जी लेवल कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊर्जा स्तर या फिर एनर्जी लेवल कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, परमाणु के नाभिक की खोज अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने 1911 ईस्वी में की थी। ये क्वेश्चन एग्जाम में बना हुआ है कि परमाणु के नाभिक की खोज किसने की है, तो अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने 1911 ईस्वी में की है। नेक्स्ट पॉइंट है, रदर नेक्स्ट पॉइंट है, रदरफोर्ड ने एक परमाणु में न्यूट्रॉन के अस्तित्व को प्रस्तावित किया था। ये जो रदरफोर्ड है, इन्होंने परमाणु में न्यूट्रॉन का अस्तित्व का प्रस्तावित किया था, परंतु न्यूट्रॉन की खोज, ये जो न्यूट्रॉन है इसकी खोज 1932 में चैडविक ने की थी। किसने की थी? तो चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। नेक्स्ट पॉइंट है, अल्फा कण हीलियम नाभिक के समान दो प्रोटॉन तथा दो न्यूट्रॉन से मिलकर बने होते हैं। अल्फा कण जो होता है वो हीलियम नाभिक के समान ही दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन से मिलकर बने होते हैं। कौन क्या बने होते हैं? तो अल्फा कण बने होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, अल्फा किरण धनावेशित, बीटा कण ऋणावेशित एवं गामा किरण अनावेशित और विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती है। इस चीज को आप लोग अच्छा से देखिएगा। जो अल्फा किरण है वो धनावेशित होता है, बीटा कण जो होता है वो ऋणावेशित होता है और गामा किरण जो होता है वो अनावेशित तथा विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती है।
नेक्स्ट पॉइंट है, परमाणु में कक्षों को भरने का क्रम ऑफ बाउंड सिद्धांत द्वारा नियंत्रित होता है। किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो ऑफ बाउंड सिद्धांत द्वारा नियंत्रित होता है। नेक्स्ट है अवोगाद्रो संख्या की मान। ये जो अवोगाद्रो संख्या की जो मान होता है वो कितना होता है? Six point zero two three into ten to the power twenty three होता है। ये कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एवोगाद्रो की जो मान होता है वो कितना होता है, तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, परमाणु सिद्धांत की खोज जॉन डाल्टन द्वारा किया गया था। परमाणु सिद्धांत की जो खोज किया गया था वो किसके द्वारा? तो जॉन डाल्टन के द्वारा किया गया था। जबकि हाइड्रोजन की खोज हेनरी क्वेडिस के द्वारा की गई थी। हाइड्रोजन की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो हेनरी क्वेडिस के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन और प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने की थी। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बना है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जे जे थॉम्सन ने की थी और प्रोटॉन की जो खोज की थी वो गोल्डस्टीन ने की थी। नेक्स्ट पॉइंट है, एक ही तत्व के वे परमाणु जिनकी परमाणु संख्याएं समान किंतु द्रव्यमान संख्याएं भिन्न भिन्न होती है समस्थानिक कहलाते हैं। ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। एक ही तत्व होता है जिसका परमाणु संख्या परमाणु संख्या बराबर होता है किंतु उसका जो द्रव्यमान संख्या होता है वो अलग अलग होता है, तो वो क्या कहलाता है? समस्थानिक कहलाता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट है, किसी परमाणु नाभिक का समस्थानिक वह नाभिक है जिसमें जिसमें प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है। इसमें प्रोटॉन की संख्या सेम होती है, प्रोटॉन की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है? अलग अलग होती है। नेक्स्ट पॉइंट, रेडियो एक्टिविटी की खोज अठारह सौ छियानवे ईस्वी में बेकुरल ने किया था। किसने किया था? बेकुरल ने किया था। कब? अठारह सौ छियानवे में। जिस मापन गाइगर काउंटर ने किया था। इसका मापन किसने किया था? गाइगर काउंटर ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट है न्यूट्रॉनों की संख्या। न्यूट्रॉनों की जो संख्या होती है वो क्या होता है? द्रव्यमान संख्या माइनस प्रोटॉन की संख्या। क्या होता है? न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर क्या होता है? द्रव्यमान संख्या माइनस इसमें प्रोटॉन की संख्या। नेक्स्ट पॉइंट है, सब्जियों को पकाने पर उनका मुलायम हो जाना रासायनिक परिवर्तन का, जबकि पानी में चीनी का घुलना भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। सब्जी को पकाने पर मुलायम हो जाना ये एक कैसा परिवर्तन है? ये रासायनिक परिवर्तन है। और वही पानी में चीनी का घुलना जो है वो कैसा परिवर्तन है? ये भौतिक परिवर्तन है। कैसा भौतिक परिवर्तन है?
नेक्स्ट पॉइंट है, सोडियम क्लोराइड का क्रिस्टलन एवं बर्फ का गलन भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है। सोडियम क्लोराइड का जो क्रिस्टल एवं बर्फ का गलन जो होता है वो किसका उदाहरण है? तो भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। नेक्स्ट पॉइंट है, सोने के धातुओं को राजा माना जाता है। यह मिश्र धातु से मिलकर नहीं बना होता है, यह एक्वारेजिया में घुलनशील होता है। ये जो सोना होता है वो एक्वारेजिया में घुलनशील होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है, धातुओं का प्रशुद्धिकरण जोन मेल्टिंग के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? जोन मेल्टिंग के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, गन मेटल एक मिश्र धातु है। ये जो गन मेटल होता है वो एक मिश्र धातु है जिसमें 88% कॉपर होता है, 10% टिन होता है तथा 2% जिंक होता है। और ये जो गन मेटल है वो किस किस मित्र, मिश्र धातु से बनता है? तो कॉपर, टिन और जिंक से। तो कॉपर का इसमें जो प्रतिशत होता है वो 88% होता है, टिन का 10% होता है और जिंक का 2% होता है। नेक्स्ट है, स्टेनलेस स्टील क्रोमियम, निकेल एवं आयरन की मिश्र धातु है। ये सब क्वेश्चन एग्जाम में बराबर बनता है कि स्टेनलेस स्टील जो है वो किस किस का मिश्र धातु है? तो क्रोमियम, निकेल और आयरन का मिश्र धातु है। नेक्स्ट क्वार्ट्ज होता है, क्वार्ट्ज ये एक सिलिकॉन डाइऑक्साइड का रूप होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, अग्निशमन वस्त्र जो होता है एस्बेस्टस से बनाए जाते हैं। किससे बनाए जाते हैं? एस्बेस्टस से बनाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, धातुएँ विद्युत का वाहन मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण करती है। किस कारण करती है? तो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, सीसा का सबसे महत्वपूर्ण जो अयस्क होता है वो क्या होता है? गैलिना। क्या होता है? गैलिना। सीसा का जो सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है वो गैलिना है। नेक्स्ट पॉइंट है, मैग्नीशियम को जलाने पर यह तीव्र सफेद प्रकाश युक्त ज्वाला उत्पन्न करता है। अगर मैग्नीशियम को जलाने पर यह कैसा प्रकाश करता है? तो सफेद प्रकाश युक्त वाला ज्वाला उत्पन्न करता है तथा वायु की ऑक्सीजन से क्रिया करके पाउडर युक्त राख में बदल जाता है। और वायु की ऑक्सीजन से अगर क्रिया किया जाता है तो पाउडर युक्त राख में बदल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, आयोडीन को आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से ऊर्ध्वपातन द्वारा अलग किया जाता है। आयोडीन जो होता है उसको आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण के ऊर्ध्वपातन द्वारा अलग किया जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट है, ऊर्ध्वपातन एवं वाष्पन भी भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। ये जो ऊर्ध्वपातन होता है विधि, वो कैसा है? तो भौतिक परिवर्तन का ये उदाहरण है। नेक्स्ट है, जल अपघटन में ऊर्जा उष्मा के रूप में उत्पन्न होती है। जल अपघटन में जो होता है ऊर्जा, वो किस रूप में होती है? तो उष्मा के रूप में उत्पन्न होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है, पाश्चुराइजेशन एक प्रक्रिया है जिसमें दूध को पहले बहुत देर तक गर्म किया जाता है और एक निश्चित समय में अचानक ठंडा हो जाता है। तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पाश्चुराइजेशन कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग एक मिश्रण से पदार्थों को अलग करने में किया जाता है। ये जो क्रोमेटोग्राफी का जो प्रयोग होता है इससे में क्या होता है? तो एक मिश्रण से पदार्थों, किसी मिश्रण से पदार्थों को अलग करने में किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ठोस कपूर से वाष्प बनाने की प्रक्रिया ऊर्ध्वपातन कहलाती है। ये जो कपूर होता है थोड़ा सा ठोस, उससे वाष्प बनाने की जो प्रक्रिया होता है उसको क्या कहा जाता है? तो ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला जो तत्व है वो क्या है? हाइड्रोजन। ये भी क्वेश्चन बना है। और ये जो हाइड्रोजन है इसको भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। जबकि भूपट्टी पर सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला जो तत्व है वो ऑक्सीजन है। जबकि भूपट्टी पर जो पाया जाता है, पाया जाने वाला जो तत्व है वो, वो क्या है? ऑक्सीजन है। ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में बना हुआ है इससे। नेक्स्ट पॉइंट है, हीरा रासायनिक रूप से कार्बन का शुद्धतम रूप है। ये जो हीरा है ये कार्बन का शुद्धतम रूप है। पॉइंट है, रासायनिक तत्वों के आवर्त सारणी के किसी वर्ग के नीचे की ओर जाने पर तत्वों की इलेक्ट्रॉन बंधुताएं सामान्यतः घटती है, जबकि परमाणु त्रिज्या बढ़ती है। इसमें जो इलेक्ट्रॉन बंधुताएं हैं वो पहले घटती है और परमाणु त्रिज्या जो होता है वो बढ़ती है। नेक्स्ट है, आवर्त में परमाणु संख्या की वृद्धि के साथ साथ सामान्यतः विद्युत ऋणात्मक बढ़ती जाती है। आवर्त में परमाणु संख्या की जब वृद्धि होती है तो साथ ही साथ विद्युत ऋणात्मक बढ़ती जाती है। ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक उपलब्ध मूल तत्व जो है वो सिलिकॉन है। क्या है? ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक जो मूल तत्व है वो सिलिकॉन है और जिसकी खोज किसने की थी? बर्जिलियस ने की थी। सिलिकॉन की खोज किसने की है? तो बर्जिलियस ने की है।
नेक्स्ट पॉइंट है, सबसे अधिक क्रियाशील धातु पोटेशियम है। सबसे अधिक क्रियाशील जो धातु है वो पोटेशियम है। लिथियम सबसे हल्की और ओस्मियम सबसे भारी धातु है। ये भी क्वेश्चन बना है, जो सबसे हल्की धातु है वो कौन सा है? लिथियम है। और ओस्मियम जो है वो सबसे भारी धातु है। ओस्मियम सर्वाधिक घनत्व वाली प्रकृति प्राकृतिक धातु है। ये जो ऑस्मियम है ये सर्वाधिक घनत्व वाली प्राकृतिक धातु है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक कठोर तत्व सभी प्राकृतिक वस्तुओं में हीरा है। सर्वाधिक कठोर जो तत्व अगर पूछा जाए कि सर्वाधिक कठोर तत्व कौन सा है तो वो कौन सा है? हीरा है। नेक्स्ट है, अधातु हीरा सभी प्राकृतिक वस्तुओं में सर्वाधिक कठोर होती है, जबकि प्लेटिनम सबसे कठोर धातु है। अधातु हीरा सभी प्राकृतिक वस्तुओं में कठोर होती है, जबकि प्लेटिनम जो होता है वो सबसे कठोर धातु होता है। नेक्स्ट है, वातावरण के अंदर क्षैतिज ऊष्मा अंतरण को अभिवहन कहा जाता है। वातावरण के अंदर जो क्षैतिज ऊष्मा अंतरण को उसको अभिवहन कहा जाता है, जबकि लंबवत अंतरण को संवहन कहा जाता है। अगर लंबवत अगर लंबवत अंतरण हो जाए तो उसको क्या कहा जाता है? संवहन कहा जाता है। नेक्स्ट है, विरंजक चूर्ण में पाया जाने वाला वास्तविक विरंजन क्लोरीन है। क्या है? क्लोरीन है। नेक्स्ट है, समुद्र जल को आसवन विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बना है। समुद्र जल को जो शुद्ध किया जाता है वो किस विधि से किया जाता है? तो आसवन विधि द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व यूरेनियम है। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है? यूरेनियम है, जिसका परमाणु भार क्या होता है? 238.03 है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, नाइक्रोम अभंगुर होने के कारण बहुत कठोर और तथा उच्च गलनांक के कारण तन्य धातु है। नाइक्रोम जो होता है वो एक प्रकार का तन्य धातु है। नेक्स्ट है, मोती की रासायनिक संरचना कैल्शियम कार्बोनेट से बनी होती है। मोती का जो रासायनिक संरचना होता है वो किससे बना होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, मानिक और नीलम रासायनिक रूप से एल्युमिनियम ऑक्साइड के रूप में जाने जाते हैं। ये जो मानिक और नीलम होता है इसको रासायनिक रूप से किस रूप में जाना जाता है? तो एल्युमिनियम ऑक्साइड के रूप में जाना जाता है।
नेक्स्ट है, सोडियम अत्यंत सक्रिय यानी क्रियाशील धातु है, ये मुक्त अवस्था में नहीं रखी जा सकती है। ये जो सोडियम है उसको हम लोग मुक्त अवस्था में नहीं रख सकते हैं तथा इसको मिट्टी के तेल किरोसिन में रखा जा सकता है। इसको सोडियम को सबसे सुरक्षित अगर रखा जाता है तो वो मिट्टी के तेल में ही रखा जाता है। सोडियम हवा में खुला रखे जाने पर ऑक्सीजन से क्रिया कर लेती है और ऑक्साइड बना लेती है। नेक्स्ट है, प्रदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वास्तु पारा है मरकरी वेपर और ऑर्गन है। क्या है? मरकरी वेपर और ऑर्गन है। नेक्स्ट है, सड़क के रोशनी के लिए पीले लैंप में सोडियम का प्रयोग किया जाता है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बना है। जो सड़क के किनारे पीले रंग का जो रोशनी दिया जाता है उसमें किसका प्रयोग किया जाता है? तो सोडियम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, शुद्ध सोना जो होता है वो 24 कैरेट का होता है। कितना होता है? 24 कैरेट का होता है। और स्वर्ण की शुद्धता डिग्री अथवा कैरेट में मापी जाती है। स्वर्ण की जो शुद्धता, सोना की जो शुद्धता होती है वो किसमें मापी जाती है? तो कैरेट में मापी जाती है। नेक्स्ट है, चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या होता है? Calcium carbonate, C A C O three, ये चूना पत्थर का रासायनिक नाम है। नेक्स्ट है, कैल्शियम सल्फेट को सामान्यतः प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। कैल्शियम सल्फेट को क्या कहा जाता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस कहा जाता है। और इसका प्रयोग मूर्तियों के सांचे, छत का सीलिंग में किया जाता है। इसका जो प्रयोग किया जाता है किसमें? तो मूर्तियों के सांचे और छत के सीलिंग में किया जाता है। नेक्स्ट है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र। ये जो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र होता है वो क्या होता है? C A S O four into one by two H two O. ये सब हम लोग बहुत पहले ही पढ़े थे, ये सब सिक्स क्लास में, सिक्स क्लास के science में सारा चीज़ दिया हुआ है। नेक्स्ट है, डॉक्टर, कलाकार और मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग करते हैं। कैल्शियम सल्फेट का जो सबसे उपयोग होता है वो डॉक्टर, कलाकार, मूर्तिकार करते हैं, जिसका लोकप्रिय नाम क्या है? Plaster of Paris. Plaster of Paris को ही कैल्शियम सल्फेट भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है। ये जो मोनाजाइट है वो थोरियम का अयस्क है। भारत में यह केरल तट पर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। और ये जो थोरियम भारत में कहाँ पाया जाता है? तो केरल के तट पर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट है, अभ्रक एक महत्वपूर्ण गैर धात्विक खनिज है। ये जो अभ्रक है वो गैर धात्विक खनिज है जो उष्मा का चालक, विद्युत का कुचालक होता है। ये उष्मा का चालक और विद्युत का कुचालक होता है। क्या? अभ्रक। अभ्रक का प्रयोग विद्युत उद्योगों में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है। अभ्रक का जो प्रयोग होता है वो विद्युत उद्योगों में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है, क्योंकि इसमें विद्युत रोधक क्षमता बहुत अधिक होती है। इसमें जो विद्युत रोधक क्षमता होता है वो बहुत अधिक मात्रा में होता है।
नेक्स्ट है, धातुएं उष्मा की अच्छी चालक होती है। ये जो धातुएं होती है वो उष्मा की अच्छी चालक होती है। नेक्स्ट है, धातुएं अधिकांश ठोस अवस्था में पाई जाती है। धातु जितना भी होता है वो किस अवस्था में पाया जाता है? तो ठोस अवस्था में पाया जाता है। परंतु पारा एक ऐसी धातु है जो साधारण ताप पर द्रव अवस्था में विद्यमान रहती है। मगर पारा एक ऐसी धातु है जो साधारण ताप पर द्रव अवस्था में विद्यमान रहती है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बनता है हमेशा। नेक्स्ट है, उष्मा का सर्वाधिक उत्तम चालक पारा है। उष्मा का सर्वाधिक उत्तम चालक जो है वो क्या है? पारा है, जो साधारण ताप पर द्रव है। और ये साधारण ताप पर क्या होता है? वो द्रव होता है। नेक्स्ट है, हेमेटाइट से लोहा प्राप्त होता है जबकि पिच ब्लेंड से यूरेनियम प्राप्त होता है। लोहा किससे प्राप्त होता है? तो हेमेटाइट से प्राप्त होता है। और यूरेनियम किससे प्राप्त होता है? तो पिच बैलेंस से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, एल्युमिनियम बनाने के लिए बॉक्साइट खनिज का प्रयोग होता है। एल्युमिनियम बनाने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो बॉक्साइट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, उष्मा का न्यूनतम संचालक सीसा है। उष्मा का जो न्यूनतम संचालक है वो क्या है? सीसा है। चांदी उष्मा तथा विद्युत का सर्वोत्तम संचालक होती है। चांदी जो होता है वो उष्मा तथा विद्युत का सर्वोत्तम संचालक होती है। नेक्स्ट है, भंजन की क्रिया में उच्च तापमान पर कार्बन के बड़े अणु छोटे अणुओं में टूट टूट जाते हैं। इस प्रक्रिया से पेट्रोलियम प्राप्त किया जाता है। इस पे होता है कि इस भंजन की जो क्रिया होता है इस विधि में उच्च तापमान तापमान पर कार्बन के बड़े अणु छोटे अणुओं में टूट जाते हैं, जिससे पेट्रोलियम प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, वल्कनीकरण एक रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें गंधक या कोई दूसरा पदार्थ मिला देने से रबड़ या संबंधित बहुलकों को अधिक टिकाऊ पदार्थ में बदल दिया जाता है। कौन सी प्रक्रिया में? वल्कनीकरण में। नेक्स्ट है, हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया में खाद्य तेलों पर निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजन प्रवाहित करने पर वह वनस्पति घी में परिवर्तित हो जाता है। तो किस प्रक्रिया में? तो हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया में। और इससे एग्जाम में क्वेश्चन बना है। नेक्स्ट है, प्रगलन तांबे के अयस्क से शुद्ध तांबा प्राप्त करने की रासायनिक विधि में प्रयुक्त एक प्रक्रिया है। तो शुद्ध तांबा जो प्राप्त किया जाता है वो प्रगलन तांबे के अयस्क से। नेक्स्ट है, हीरा प्राकृतिक रूप से प्राप्त सबसे कठोर पदार्थ है।
हीरा जो है वो प्राकृतिक रूप से सबसे कठोर पदार्थ है। हीरे में कार्बन परमाणु एक दूसरे से चतुष्फल की जाली व्यवस्था द्वारा बंधे होते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि हीरे में कार्बन परमाणु एक दूसरे से किस व्यवस्था में बंधे होते हैं, तो चतुष्फल की जाली व्यवस्था में बंधे हुए होते हैं। नेक्स्ट है, तांबा तत्व मुक्त एवं संयुक्त दोनों अवस्थाओं में प्राप्त किया जाता है। ये जो तांबा है ये मुक्त और संयुक्त दोनों अवस्था में प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, तांबा का प्रयोग विभिन्न प्रकार के मिश्र धातुओं के निर्माण में होता है। तांबा का जो प्रयोग होता है वो विभिन्न प्रकार के मिश्र धातुओं के निर्माण में होता है, जैसे पीतल, ब्रांच, इस सब में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, लोहे के चादरें जंग से बची रहती है क्योंकि इसमें यशद की परत विद्यमान होती है। इसे गैल्वेनाइजेशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। नेक्स्ट है, एल्युमिनियम धातु तांबे और लोहे की तुलना में हल्की होती है। ये जो एल्युमिनियम है ये तांबे और लोहे की तुलना में हल्की होती है। कौन सा? एल्युमिनियम धातु। नेक्स्ट है, इसीलिए इसका प्रयोग हवाई जहाज एवं रेल के डिब्बे के पुर्जे बनाने में किया जाता है। एल्युमिनियम का जो सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है वो हवाई जहाज या फिर रेल के डिब्बे में किया जाता है, क्योंकि ये जो एल्युमिनियम धातु है वो तांबा और लोहा से, लोहा की तुलना में हल्का होती है। नेक्स्ट है, जब पारा किसी धातु से मिलकर मिश्र धातु बनता है तो उसे अमलगम कहते हैं। क्या कहते हैं? अमलगम। जब पारा किसी धातु से मिलकर मिश्र धातु बनता है तो उसे अमलगम कहते हैं। नेक्स्ट है, चांदी के पारद मिश्रण को दांत के छेदों में भरा जाता है। दांत के छेदों में जो भरा जाता है वो क्या भरा जाता है? तो चांदी के पारद मिश्रण को। नेक्स्ट पॉइंट है, टंका या सोल्डर मिश्र धातु में सीसा और टीन होता है। टंका या सोल्डर जो मिश्र धातु होता है उसमें सीसा और टीन मिलाया जाता है, जबकि कांसा जो होता है मिश्र धातु उसमें तांबा और टीन की बनी होती है। किसकी? तांबा और टीन की बनी होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, जर्मन सिल्वर या निकिल सिल्वर तांबा 50%, जस्ता 35% और निकिल 15% की मिश्र धातु है। कौन सा? निकिल सिल्वर या फिर जर्मन सिल्वर। इसे चांदी नहीं होती है और इसमें क्या होता है? चांदी नहीं होती है। कौन सा? जर्मन सिल्वर में। नेक्स्ट है, पीतल तांबा एवं जिंक का मिश्र धातु है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बना हुआ है। ये जो पीतल होता है वो तांबा और जिंक का मिश्र धातु है।
नेक्स्ट है, हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है। पीतल का रंग जो हवा में फीका पड़ जाता है वो किस कारण से होता है? तो हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण होता है। नेक्स्ट है, मिश्र धातु में निकेल के संयोग से निष्कलंक इस्पात स्टेनलेस स्टील और चुमकी हो जाता है, जबकि अधिक कठोरता प्राप्त करने के लिए इसमें कार्बन की अधिक मात्रा मिलाई जाती है। अगर इसमें अधिक कठोरता प्राप्त करना है तो इसमें फिर कार्बन की अधिक मात्रा मिलाई जाती है, किसमें? निकेल में। नेक्स्ट है, जंग रहित लोहा बनाने के लिए क्रोमियम की लोहे में मिश्रित किया जाता है, जो साधारणतः स्टील की अपेक्षा अधिक ताप सहने में सक्षम होती है। तो इस जो जंग रहित लोहा होता है, जिसमें लो, जिस लोहे में जंग नहीं लगता है उसमें क्रोमियम को लोहे में मिश्रित किया जाता है, जो स्टील की अपेक्षा क्या होता है, अधिक ताप सहने में सक्षम होती है। नेक्स्ट है, स्टील में कार्बन की प्रतिशत जो होता है वो 0.1 से 0.2 प्रतिशत तक रहता है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बना है कि स्टील में कार्बन का प्रतिशत कितना होता है, तो 0.1 से 0.2 तक होता है। ये chemistry रसायन विज्ञान का भाग वन है, ये भी तीन दिन में कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप लोग बता सकते हैं, उसका वीडियो शाम में आ जाएगा, कंप्लीट कर देंगे, ताकि इसको पढ़ने के बाद उसका अगर ऑब्जेक्टिव बना लीजिएगा तो शायद जो भी क्वेश्चन है वो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा समझने में। तो उस चीज़ को अगर आप लोग कमेंट करके बताइएगा तो मैं ज़रूर करूँगी। और आप लोग से एक बात करनी है, शायद आप लोग मेरी थोड़ा सा हेल्प कीजिएगा, मुझे भी हेल्प की ज़रूरत है, तो मैं कमेंट करके टेलीग्राम ग्रुप पे बता दूंगी। जितने भी मेरे टेलीग्राम में जुड़े हुए हैं मैं उनसे सारा चीज़ वहाँ पे बता दूंगी। तो आप लोग से उम्मीद करती हूँ कि आप लोग थोड़ा बहुत मुझे सहयोग कीजिए, ताकि मैं, मैं आप लोग के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छे एजुकेशन वीडियो ला सकूं। और मेरे चैनल पे जो नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.